आज हम बनाएंगे ऐसी बीना बेशान के बनेगी तो चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी बाकॉरी जो कि फुली फुली बनती है तो यहां पर मैंने आलू लिया चार इसको मैंने अच्छी से छिल लिया है और इसको अब हम कद्दुकष कर लेंगे कद्ड्डु कस करने के बाद हम तूर निचोड़कर कर अलग बर्तन में ट्रांसफर कर लेंगे नीचोड़कर कर देग कर्टोरी सूजी डालिए अब इन डॉन में हम जो आलू में डाला था कद्दुकस किया था उसको हम डाल देंगे और हलुका सा पानी आट करेंगे और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे तो मिला लेंने के बाद यह कुछ ऐसा मिल कर तयार हो जाएगा तो इसको हम थोड़ा पिर रेस्ट होने दे देंगे और फिर देखेंगा इसका घूल के तस सही बनेगा और अब देखिए 10 मिनट हो चुके हैं तो यह देखिए कि तस हमारा आट एकदम रेड़ी है इदम अच्छे से यह चीजी चीजी हो गया बिना चीज डाले देखिए कि तरीके से यह चिक च कुप पुणिन हें और इनको कट करके बारी काटकर ड़ देए और इसको भी हम अच्छे से में में क्टूर देंगे साथ ही में हलका सा स्वादनुसा नमक डालेंगे और हलका सा पानी डालके इसे हम आचों से मिक्स कर देंगे इसमें जादा मसाले नहीं लगते फ्रेंज बस कुछी चीजों से एदम टेस्टी सी नास्ता बनकर रेडी हो जाती है यहां बेखिये कि इता सही बन रहा है और हाथों को मुझे से से शचों से लगते अब यहाँ पर मैंने फ़ुड़ा वाइट तील डाला है आप चाहों तो कर लिया है तो अब हम इस तанти के सटे खीटे इस तरिके से फ्राई कर लेंगे डाल के कि ये देखें कित्ँछा ही हमारा निकल रहा है अब इस तरी के से हम अच्छा से इसको बना लेंगे और उसके बाद यह अराम से मीचे से निकल जाती है क्योंकि यह बहुत ही अच्छी रेसिपी है आप एक बार जुरूर ट्राई करना फ्रेंट्स और हम इसको उल्टा कर देंगे और दूसरे साइट से अच्छे से पका लेंगे बहुत ही अच्छे से बनती है फ्रेंट्स एक बार जुरूर बनाना और अब इसको हम तोलों तरब से अच्छे से प्राई कर लेंगे आज अगर आपको आज की रेसिपी अच्छे लगी तो यह चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करना और अब हम इसको निकाल लेते हैं इसी तरीके से हम दुबारा भी बना लेंगे तो तेल में फिर से डाल दे इस तरीके से चटे चटे प्राई कर लेंगे पहले नीचे से उसके बाद हम इसको पलट देंगे और आसानी से यह पलट जाती है और यह देखिए फिर नाचा से यह उत रही है और अब हम इसको भी निकाल लगते हैं कि करके यह भी बन चुकी है इसका आप एक और रेसिपी बना सकते हैं तावा पर डाल कि जैसे नौर्मल छिलका बनाते हैं वैसे ही वैसी बना लीजिए यहां पर मैंने दोनों बनाया है और हमारी तयार है रेसिपी बनाँ पर लीजिए नौर्मल लीजिए